हलो गाईश मेरा नाम है अनसार बाबू और आपका बहुत-बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल अरहान अनसारी टेक में दोस्तो आज की वीडियो में बात करेंगे की दीबार को कैसे काटते हैं और किस तरह से दीबार को काटा जाता है आप वीडियो में देख सकते हैं दोस्तों कि हम दीवार को काट रहे हैं यहाँ पर एक फाटक लगाया जाएगा यानि कि बड़ा सा गेट और दीवार को आपको किस तरह से काटना है दोस्तों आप लोग देख सकते हैं वीडियो में गिलेंडर की साहिता से आप दीवार को काट सकते हैं नीचे से लेकर नीचे से पहले आपको निसान लगाना है उसके बाद नीचे से काट कर ले जाना है उपर के लिए जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि हम गिलेंडर की साह प्राइटा से हम तोड़ना करेंगे स्टार्ट और यहां पर आप देख शकते हैं कि धीरे धीरे कट चुका है लगबग थोड़ी दीबार उपर बची है और एक कट इदर लगाएंगे एक कट और दूसरी साइड से लगाएंगे और नीचे की साइड से तोलते हुए उपर को बेंगे अगर आप उपर से तोलते हुए लाएंगे तो आपको काफी मसकत यानिकी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा और अगर आप नीचे से तोल कर ले जायेंगे तो आपको बहुत ही आसानी के साथ आपकी दीबार उट जाएगी और आपका जो फ़ाटक के लिए आप के बाद हम फिर इसको करेंगे थोड़ना करेंगे श्टार्टकू ए जैसा कि आप देख सकते हैं कि नीचे से ऊपर तक हम काड़ने था सभी जिया है और हो arising गोली मर्सीन के ऐन-डर को लिए और these चकते हैं दोस्तों कि हमने कट तो लगा लिए हैं दोनों साइडों से और अब हमने इसको तोड़ना कर दिया स्टार्ट छेनी हतवरी की साइटा से भी तोड़ रहे हैं और जो अपना हैमर होता है पांच किलो बाला इसकी साइटा से भी इसको दीवार को निकाल रहे हैं बहुत ही आसानी से हलके हलके निकलता चला जाएगा उपर तक कोई भी दिकत किसी पिरकार की नहीं होगी दोस्तो आप देख सकते हैं कि हमने काफी दीवार निका ली और इसके ऊपर दो मंजिल बना हुआ है मकान और सब से पहले हमने बली लगाई थी, एक एक दो दो बली अंदर और बाहर लगा लिए थी, जिसे की दीवार रुकी रहे और लिंटर रुका रहे और यहां पर आप देख सकते हैं कि अंदर से भी कट लगाए थे दोस्तों हमने और हैमर की शायता से नीचे से उपर को निकाल कर ले जा रहे हैं और आप देख सकते हैं हमारा बंदा लगा हुआ है और बहुत ही मेनत के साथ इस दीवार को हमने निकाल दिया बस थोड़ी सी 4-5 रद्दे भचे हैं दोस्तों उपर निकालने के लिए तो इस तरीके से दोस्तों अपनी दीवार आप आसानी से निकाल सकते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें